आज हम देखेंगे इस वीडियो में BHIC 134 के जून 2022 के क्वेश्चन पेपर को, जो आपके लिए आया है। एक और क्वेश्चन पेपर देखेंगे BHIC 134 का दिसंबर 2022 का जो क्वेश्चन पेपर है, ये दूसरा क्वेश्चन पेपर देखेंगे। आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BHIC 134 के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखेंगे, जिसमें मैं आपको दो साल के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर दिखाऊंगा, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है ये आपके लिए वीडियो। और साथ में आपको एग्जाम की प्रिपरेशन कैसे करनी है, एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ताकि आप अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर सकें। और जो मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के मैं आपको क्वेश्चन पेपर दिखाऊंगा, ताकि आप अपने एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर को गेन कर सकें। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको हिंदी मीडियम का क्वेश्चन पेपर दिखाता हूँ। सबसे पहले हम देखेंगे जून 2022 का BHIC 134 का भारत का इतिहास 1707 से लेकर के 1950। और आपका जो एग्जाम होगा ये 100 नंबर का पेपर होगा, 100 मार्क्स का पेपर होगा। इसमें से 35 नंबर जो बच्चा पाएगा वो पास होने वाला है। तीन घंटे का आपका एग्जाम होगा, ठीक है। और इसमें नोट में क्या दिया गया है, पांच क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, 400 शब्द यानी 400 वर्ड में आपको लिखना है। और सभी अंक क्या है, सभी क्वेश्चन जो है 20-20 नंबर के हैं और आपको पांच क्वेश्चन आपको यहाँ पर लिखना रहेगा। पहला भाग क्या है दिया गया भाग नंबर एक में से आप यहाँ पर देखिएगा। पहला हमारा क्वेश्चन क्या है, प्राच्यवादियों और उपयोगितावादियों के मुख्य विचारों पर चर्चा कीजिए। किस प्रकार से किस प्रकार से इन विचारों ने ब्रिटिश साम्राज्य के सुदृढ़ीकरण में मदद की। पहला क्वेश्चन 20 नंबर का रहेगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या रहेगा देखिएगा, अठारह सौ सत्तावन के संग्राम के मुख्य कारणों का विवेचना कीजिए, अंग्रेजों ने किस प्रकार से इसका दमन किया। 20 नंबर का क्वेश्चन है। तीसरा हमारा जो क्वेश्चन है, सिख राज के उदय पर चर्चा कीजिए। 20 नंबर का आपका ये क्वेश्चन हैगा। नेक्स्ट हमारा जो है चौथा क्वेश्चन हैगा, इसको ध्यान से देखिएगा, ठीक है। चौथा क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर 200 शब्दों में टिप्पणी करनी है, ठीक है। तो पहला क्या आपका आ क्या है, मैसूर राज की स्थापना, ब क्या है, मुगल साम्राज्य का पतन। इन सभी को नोटबुक निकाल लो, चाहे इंग्लिश हिंदी दोनों जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के जो बच्चे हैं नोटबुक निकाल लीजिए और इनको लिख लीजिए। दो साल के मैं दिखाऊंगा, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सह के यहाँ पर दे रखा अठारहवीं शताब्दी एक दीर्घकालिक शताब्दी के रूप में थी, और द क्या है, बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त। यानी इन चारों में से आपको दो लिखना रहेगा एग्जाम में, बट जब एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपको चारों पढ़ करके जाना है और आपके लिए चारों इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट हमारा जो रहेगा भाग दूसरा है, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन क्या है, भारत में उपनिवेशवाद के तीन चरणों की चर्चा कीजिए, वह किस प्रकार से एक दूसरे से भिन्न थे। 20 नंबर का आपका एक क्वेश्चन हैगा। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, छठा क्वेश्चन क्या है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उद्भव संबंधी विवादों पर चर्चा कीजिए। 20 नंबर का आपका क्वेश्चन है, छठा क्वेश्चन हैगा। और नेक्स्ट हमारा जो है सातवां क्वेश्चन आप देखिएगा क्या है, सांप्रदायिकतावाद से क्या समझते हैं, इसके उद्भव और विकास पर चर्चा कीजिए, 20 नंबर का क्वेश्चन। और आठवां जो क्वेश्चन हमारा रहेगा वो फोर चौथे क्वेश्चन जैसे आठवां रहता है, चौथा और आठवां सेम है फॉर्मेट उसका। देखो निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर आपको 200 शब्दों में लिखना है। पहला आपका क्या है, संविधान सभा की भारतीय संविधान बनाने में भूमिका क्या थी, 1945 का जो शिमला समझौता है उसको आपको बताना है। स क्या आपको सविनय अवज्ञा आंदोलन और द क्या है चंपारण प्रयोग, यानी चंपारण प्रयोग बोलो या चंपारण आंदोलन, चंपारण सत्याग्रह वही रहता है, ठीक है। तो ये मैं आपको जून 2022 के मैंने क्वेश्चन पेपर दिखाया है। अब इसी को मैं इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए सेम जून 2022 वाला मैं इंग्लिश वाले क्वेश्चन पेपर में दिखा देता हूँ उसके फॉर्म, ठीक है। ठीक है, आप सभी बच्चे BHIC 134 English medium वाले बच्चे क्वेश्चन को नोट डाउन कर लो। जून 2022 का आपका एक क्वेश्चन पेपर रहेगा, ठीक है। यहाँ पर क्या है, BHIC 134 History of India 1707 से लेकर के 1950 तक। आपका जो एग्जाम होगा 100 मार्क्स का पेपर होगा, 35 मार्क्स वाला जो स्टूडेंट पास होगा बच्चा। तीन थ्री आवर्स की आपकी टाइमिंग रहेगी और आपको इसमें पाँच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, 400 वर्ड रहेंगे और एवरी क्वेश्चन 20 मार्क्स के रहने वाले हैं। हर सेक्शन में से दो क्वेश्चन करने हैं, एक में से तीन। पार्ट वन में देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, 20 मार्क्स का है, इसको लिख लो, वीडियो को रोक करके लिख सकते हो, पॉज करके आप इनको नोट डाउन कर लीजिए या अपनी बुक में मार्किंग कर लो, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो है सेकंड क्वेश्चन है, आप इसको ये भी आपका 20 मार्क्स का ही रहने वाला है सेकंड क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो है क्वेश्चन नंबर थर्ड है सिख स्टेट को लेकर के, इसको भी लिख लीजिए। और नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर है, आपको शॉर्ट नोट लिखना किन्हीं टू पर और 200 वर्ड में, ठीक है। तो इसमें जो आपको लिखना है यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ए बी सी डी इन चारों को नोट डाउन कर लीजिए, आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है सारे के सारे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो पार्ट दूसरा है, ठीक है, पार्ट दूसरा देखिए पांचवा क्वेश्चन आप इसको लिख लीजिए, ट्वेंटी मार्क्स का एवरी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के हैं। और क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस ट्वेंटी मार्क्स का ये भी है, इसको भी क्वेश्चन नंबर सिक्स को नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिए क्वेश्चन नंबर सेवन को। और नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट क्या है, आपको शॉर्ट नोट लिखना है एनी टू पर और टू हंड्रेड वर्ड में लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसको चारों को आप नोट डाउन कर लीजिए, ए बी सी डी, इन चारों को नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि चारों के चारों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन पेपर मैंने आपको दिखा दिया, चलिए मैं आप आपको दूसरा क्वेश्चन पेपर दिखा देता हूँ, वो आपके लिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोनों के दोनों क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चनों को चाहे अपनी नोटबुक में लिख लो, चाहे अपनी किताब में मार्किंग कर लीजिए, आप निशान लगा लीजिए, क्योंकि दोनों के दोनों आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन पेपर है BHIC 134 का दिसंबर 2021 का क्वेश्चन पेपर। मैंने आपको बोला भी था कि मैं आपको दो क्वेश्चन दिखाऊंगा, आगे भी मैं आपको दिखाऊंगा आपको एग्जाम की तैयारी कहां से करनी है और वीडियो आपको कहां से मिलेगा, ताकि आप जो BHIC 134 का अच्छे से आप, आप एग्जाम की तैयारी कर सकें। तो यहाँ पर देखिएगा क्या है, BHIC 134 भारत का इतिहास 1707 से 1950, और आपका जो एग्जाम होगा हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा, तीन घंटे का पेपर होगा, सारी बातें वही, फॉर्मेट वही रहने वाला है, फॉर्मेट में किसी प्रकार का चेंज नहीं रहेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन क्या है, इसको लिख लेना, नोटबुक में नोट डाउन कर लो, सारे इंपॉर्टेंट है। अट्ठारहवीं शताब्दी की बहस पर चर्चा कीजिए। क्या आप सोचते हैं कि अट्ठारहवीं शताब्दी केवल राजनीतिक अव्यवस्था और, और अराजकता के बारे में थी? बीस नंबर का क्वेश्चन हैगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या देखिएगा, मैसूर और हैदराबाद के राज्य संरचना पर तुलनात्मक टिप्पणी कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन हैगा। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन क्या, तीसरा क्वेश्चन देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के क्या कारण थे, चर्चा कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन हैगा। नेक्स्ट हमारा जो है क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, आपको टिप्पणी करनी है, ठीक है। इन सभी को नोट डाउन कर लेना, एग्जाम में तो दो लिखना, पट पढ़ा जब आप पढ़ रहे हो, तैयारी कर रहे हो तो सारे का क्या है विलियम जोन्स, ख क्या है मीर जाफर और ब्रिटिश, ग क्या है सिख राज व्यवस्था की प्रकृति, घ क्या है रैयतवाड़ी व्यवस्था, ठीक है। उसके बाद हमारा इसमें करेगा भाग दूसरा या पार्ट दूसरा। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, क्या अंग्रेजी शासन ने भारतीय अर्थव्यवस्था को अपने अधीन लाकर अपना स्वार्थ पूरा किया, चर्चा कीजिए। बीस नंबर का पांचवा इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट भाई, पढ़ के जाना सारे, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, तर्कवाद और धार्मिक सार्वभौमिकता के विचारों से सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के नेता कितने प्रभावित थे, चर्चा कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन क्या है, राष्ट्रीय चेतना के विकास में किस, राष्ट्रीय चेतना के विकास में मुख्य सहायक कारक क्या थे, बीस नंबर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट आपका रहेगा, दो पर टिप्पणी करनी है दो सौ शब्दों में। पहला क्या क्या का है, क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का उदय, ख क्या है हिंद स्वराज, ख क्या है खिलाफत का मुद्दा, घ क्या है कैबिनेट मिशन योजना। तो ये आठ के आठ क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए जो दिसंबर 2021 के थे। अब यही क्वेश्चन मैं आपको इंग्लिश मीडियम का बता देता हूँ, फिर मैं आपको वीडियो बताऊंगा आपको वीडियो कहाँ से मिलेगी ताकि आप अपने एग्जाम की तैयारी कर सकें, ठीक है। तो चलिए इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट के लिए इंग्लिश मीडियम वर्जन में देख लेते हैं इन्हीं क्वेश्चनों को। BHIC 134 दिसंबर 2021 का ये क्वेश्चन पेपर रहेगा। यहाँ पर देखिए BHIC 134 history of India 100 marks का ये पेपर होगा, थ्री आवर्स का रहेगा, ठीक है। रूल यानी फॉर्मेट वही रहेंगे, रूल वही रहेगा। सेक्शन वन के क्वेश्चनों को देखते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा पहला क्वेश्चन देखिए, आप इस क्वेश्चन को लिख लीजिए, नोट डाउन कर लो, इंग्लिश मीडियम वाले जितने स्टूडेंट हैं। अब हमारा सेकंड क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को भी इजी से नोट डाउन कर लीजिए, आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीसरा क्वेश्चन आप इसको भी नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि ये भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैगा। चौथा हमारा क्वेश्चन आ गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, ए बी सी डी, इन चारों को आप इजी से नोट डाउन कर लीजिए ताकि आप अपने एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स को गेन कर सकें, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या रहेगा, सेक्शन सेकंड में रहेगा। पांचवा क्वेश्चन क्या है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, ये भी आपका ट्वेंटी मार्क्स का रहने वाला, बीस नंबर का रहने वाला है। नेक्स्ट हमारा क्या क्वेश्चन नंबर सिक्स आ गया है, इसको नोट डाउन कर लीजिए, ये भी सिक्स मार्क्स ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा question number six. Question number हमारा सेवन रहेगा, इसको नोट डाउन कर लीजिए, इसको सारे नोटबुक में लिख लो, ठीक है, और ताकि बहुत ज़रूरी है, ठीक है, ताकि आप एग्जाम में अच्छे नंबर ला सको। क्वेश्चन नंबर एट आ गया है और आखिरी क्वेश्चन है, शॉर्ट नोट लिखना किन्हीं दो पर, और बट एग्जाम की जब आप प्रिपरेशन करें तो ए बी सी डी इन चारों को आपको लिखना, चारों को स्टडी करके पढ़ करके प्रिपेयर करके आपको जाना है। बट एग्जाम में तो दो ही लिखना, बट प्रिपरेशन के टाइम आपको चारों आपको यानी ए बी सी डी सारे आपको रीडिंग करके जाना है। तो एक पूरा क्वेश्चन पेपर था जो मैंने आपको बता दिया है। चलिए मैं आपको बता देता हूं कि आपको वीडियो कहां से मिलेगा, ताकि आप इस BHIC 134 का जो आपका एग्जाम है इसके लिए आप, आप अच्छे से आप प्रिपरेशन कर सकें, आप अपने एग्जाम की अच्छे से अच्छे तैयारी कर सकें। चलिए मैं वीडियो भी आपको बता देता हूँ, ठीक है। एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए आपको सबसे पहले आपको अपने चैनल पर आना पड़ेगा, अध्ययन Education Centre पर। आप चैनल पर आएंगे, ठीक है, आप यहाँ पर चैनल पर आएंगे और चैनल पर आने पर यहाँ पर एक सेक्शन है प्लेलिस्ट का, ठीक है, होम, वीडियो, लाइव। उसके बाद एक सेक्शन यहाँ पर मिलेगा ऊपर ही प्लेलिस्ट का। प्लेलिस्ट को ऐसे क्लिक करना है तो प्लेलिस्ट खुल गई, ठीक है। यहाँ पर क्रेडिट प्लेलिस्ट लिखा है यहाँ पर आएगा। उसके बाद यहाँ पर इसको नीचे स्क्रॉल करना है, ठीक है, और यहाँ पर आने के बाद थोड़ा नीचे आएंगे जैसे आप, तो शो ऑल कर देना, ठीक है। यहाँ पर देखो सारी वीडियो आ रही हैं, ये बहुत सारे चैप्टर में मैंने वीडियो बना रखे हैं और आप सबके लिए भी मैंने वीडियो बना रखे हैं, सभी बीजे के जितने बच्चे हैं सबके लिए वीडियो बना रखा है। यहाँ पर आप देखो एक आ गया सेक्शन ना, BHIC 134, ठीक है, यहाँ पर देख रहे हो ना, ये वीडियो आ गई है। यहाँ पर देखो इसको खोल लेना, यहाँ पर आ गया देखो BHIC 134 all topic है इसमें, ठीक है। ये देखो मैंने वीडियो सारा बना रखा, शुरू मैंने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन का बना था, फिर मैंने देखो भी पहला चैप्टर मैंने बना रखा है, सारे चैप्टर के वीडियो, दूसरा चैप्टर, सारे चैप्टर का मैंने अच्छे से वीडियो बना रखा है ताकि आपके लिए ही मैंने सारे वीडियो बनाए थे। यहाँ पर मैंने गैस पेपर भी डाल रखा है, देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है ये सारे गैस पेपर हैं, तीन मैंने गैस पेपर डाल रखे हैं, तो गैस पेपर भी मैंने दिया है, तीन तीन गैस पेपर हैं, आप उसको देख लीजिए। फिर सारे मैंने क्लासेस भी करवा रखी हैं, क्लासेस भी मैंने आपको अच्छे से करवा रखी हैं ताकि आप अच्छे से इन क्लासेस को रीड कर सकें और अपने एग्जाम में सारे के तेरह के तेरह जितने चैप्टर मैंने सारे चैप्टर का मैंने वीडियो बना रखा है। आप सभी लोग जाकर के इन वीडियोस को देख लो और इनसे आप, आप अच्छे से एग्जाम की प्रिपरेशन कर लो, अच्छे से आप तैयारी कर लो ताकि आप भी अपने एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स या ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर सको। तो आप सभी लोग जाकर के इन वीडियो को ज़रूर देखिएगा ताकि आप अपने एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेन कर सको। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आ सकें। अभी देख भी रहे हो टाइम कितना है, ठीक है, यहाँ पर भी मैंने अभी टाइम दिखाया था, यहाँ पर देखना ऊपर देखो घड़ी में कितना दो बज के तीस मिनट हो रहा है। भाई दोपहर का टाइम नहीं है दोस्त मेरे, ये रात का टाइम है। आप देख सकते हो कि मैं रात में ढाई बज रहा हूँ, मैं वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। तो आप इससे समझ सकते हो जब मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो आपको भी ज़रूर मेहनत करनी चाहिए। ये टाइम मैं इसलिए दिखाता हूँ सिर्फ आपके लिए कि आप, आपके लिए मैं इतने मेहनत करता हूँ कि आपको भी बहुत सारी मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि मैं लगातार आपके लिए वीडियो बनाता रहता हूँ। इसलिए आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और लोगों को बताना ये आपको दोनों क्वेश्चन पेपर अच्छे से लिख लो। और मैं आपके लिए बहुत ही जल्द आंसर शीट भी लाऊंगा BHIC 134 की, ताकि आप लोगों को मैं दिखा भी सकूं BHIC 134 का क्वेश्चन आपको कैसे अटेम्प्ट करना है, ताकि आप अपने उस एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स को आप लोग भी गेन कर सकें। तो वीडियो आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताना। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और सारी वीडियो जा करके देख लेना ताकि आप अपने एग्जाम में अच्छे से, अगर कहीं कुछ और वीडियो अपलोड करना है, कुछ और भी पढ़ाना, कुछ समझाना है तो कमेंट कर देना, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। तो थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।